sparsh ने फिर से शुरू की बहुत ही महत्वपूर्ण सर्विस। सबसे मुश्किल काम हुआ आसान। डिफेंस पेंशनर्स को जिस सर्विस का लंबे समय से इंतजार था वो सर्विस sparsh ने फिर से शुरू कर दी है। Jai Hind, नमस्कार। सैनिक समाचार इंडिया में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। sparsh में चार चीज़ें सबसे महत्वपूर्ण है। सबसे पहला आपका आधार नंबर, दूसरा आपका पैन कार्ड नंबर, तीसरा आपका मोबाइल नंबर और फाइनल आपका ईमेल आईडी। ये चारों चीज़ें यदि sparsh में अपडेट है तो आप sparsh की सेवाएं सुचारू रूप से लेते रहेंगे। जैसा कि आपको पता है कि आप sparsh का प्रोफाइल एडिट और अपडेट नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि इसके ऊपर PCDA ने रोक लगा रखी है। इसके साथ साथ PCDA ने आधार नंबर अपडेट करने के ऊपर भी रेस्ट्रिक्शन लगा दिया था। अब तक आप अपना आधार नंबर sparsh में एडिट और अपडेट नहीं कर पा रहे थे, लेकिन अब sparsh ने इसी सेवा को फिर से शुरू कर दिया है। जो अब तक आप नहीं कर पाए उसे अब आप कर सकते हैं। जी हाँ साथियों, आज का टॉपिक है how to edit update Aadhaar number in Sparsh profile. तो आपको आगे मैं एक डेमो के साथ में बताऊंगा कि ये सर्विसेज आप किस प्रकार ले पाएंगे, यानी यदि आपका भी आधार नंबर अपडेट नहीं है या फिर गलत अपडेट है तो उसको कैसे आप अपडेट कर पाएंगे। आप पूरे तरीके को समझ लें ताकि आपका आधार डेमोग्राफिक वैलिडेशन भी सक्सेस हो और आपका आधार नंबर भी अपडेट हो जाए। आधार नंबर अपडेट होने से आपको फ़ायदा ये होगा कि जो अब तक आपका डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जमा नहीं हो पा रहा था वो इजीली आप sparsh में डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट कर पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप sparsh की वेबसाइट में यूजर नेम और पासवर्ड के साथ में लॉगिन कर लें, क्योंकि sparsh में कोई भी काम लॉगिन करने के बाद ही आप कर पाएंगे। यूजर नेम और पासवर्ड डालने के बाद कैप्चा को एंटर करते हुए लॉगिन पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप अपने sparsh के प्रोफाइल में लॉगिन हो जाएंगे, जहां पे आपको एक अलर्ट दिखाई देगा। इसका मतलब यह है कि आप प्री 2016 पेंशनर हैं और आप अपने sparsh को कंप्लीट एक्सेस नहीं कर पाएंगे और इसके अंदर date of birth, family detail, bank detail, इस प्रकार की जो भी आपके प्रोफाइल में जानकारियां हैं वो यदि गलत है तो उनको अभी आप एडिट अपडेट नहीं कर पाएंगे। जब भी ये लिमिटेशन ख़त्म होगी तो एसएमएस और ईमेल से आपको सूचित किया जाएगा। तो यहाँ पे आप ओके पे क्लिक कर दें। अब आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर अपडेट करना है, तो यहाँ अपडेट पर्सनल डिटेल के ऊपर क्लिक कर दें। तो अपडेट पर्सनल डिटेल पे क्लिक करते ही आपके सामने पर्सनल डिटेल्स ओपन हो जाएगी, जहां पे आप देख पा रहे हैं कि यहां आधार नंबर अपडेट नहीं है। तो आधार नंबर अपडेट नहीं है, इसका मतलब आपका लाइफ सर्टिफिकेट भी एक्सेप्ट नहीं होगा।
यदि आपने डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जमा भी कर दिया होगा आधार नंबर अपडेट करने से पहले, तो आपको लाइफ सर्टिफिकेट भी आधार नंबर अपडेट होने के बाद दोबारा से जमा करना पड़ेगा। अब आधार नंबर अपडेट करने के लिए यहाँ पे आपको दो आइकन दिखाई देंगे, एक एरो मार्क और एक रिफ्रेश का। तो आपको जो एरो मार्क है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको एक कंफर्मेशन दिखाई देगा, AADHAR number can not be reset once it changed. यानी यहाँ पे आपको आधार नंबर बड़े ध्यान से एंटर करना है। जो भी आधार नंबर यहाँ पे आप अभी एंटर कर दोगे तो एक बार एंटर करने के बाद उसको आप चेंज नहीं कर पाएंगे, ऐसा कहना है sparsh की वेबसाइट का। तो कंफर्मेशन के ऊपर ओके पे क्लिक कर दें और अब आप अपना आधार नंबर यहाँ पे एंटर करें। अब एंटर करने के बाद आप जैसे ही एंटर करके यहाँ स्क्रीन पर साइड में कहीं पे क्लिक करेंगे तो आपका आधार डेमोग्राफिक वैलिडेशन सक्सेस होगा या नहीं होगा वो आपको एक मैसेज दिखाई देगा। तो पहले हम आधार नंबर एंटर कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे आधार नंबर एंटर कर दिया है। अब साथियों स्क्रीन पे कहीं पे भी हम साइड में क्लिक करेंगे तो यदि हमारा नाम और जेंडर sparsh और आधार के प्रोफाइल दोनों में सेम मैच कर रहा होगा तो यहाँ पे आधार डेमोग्राफिक वैलिडेशन सक्सेस हो जाएगा, नहीं तो फेल हो जाएगा। तो आइए देखते हैं कि क्या होता है। मैं जैसे ही साइड में क्लिक करूँगा तो स्क्रीन पर हमारे सामने एक अलर्ट आएगा जो इस प्रकार दिखाई देगा, जिसमें लिखा हुआ है AADHAR demographic validation validated successfully, congratulation. यानी इनका sparsh और आधार में जानकारियां मैच कर रही है, इसलिए सबसे बड़ा झंझट इनका दूर हो चुका है, यानी इनका आधार नंबर sparsh में अपडेट हो जाएगा। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि कई डिफेंस पेंशनर्स के sparsh और आधार के प्रोफाइल में नाम और जेंडर मैच नहीं करेगा तो उनका यहाँ पे रेड कलर में अलर्ट आएगा, आधार डेमोग्राफिक वैलिडेशन फेल्ड। अब यहाँ पे हम ओके पे क्लिक कर देते हैं। अब आपको फाइनली इसको सबमिट करना है, तो सबमिट का ऑप्शन आपको सबसे नीचे दिखाई देगा। ये देखिए यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, तो इस सबमिट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे एक मैसेज फिर दिखाई देगा, are you sure you want to submit the details, तो आपको यस पे क्लिक कर देना है। तो अब आपकी डिटेल सबमिट हो रही है और यहाँ पे आपकी डिटेल जैसे ही सबमिट हो जाएगी तो आपको एक ट्रैकर आईडी मिल जाएगी। यहाँ पे आप अब ओके पे क्लिक कर सकते हैं और आप इस प्रकार अपने भी sparsh प्रोफाइल में आधार नंबर को अपडेट कर सकते हैं। इसके बारे में आपको कुछ और पूछना हो या कोई आपको डाउट है तो आप कमेंट करें, आपको ज़रूर सलाह दी जाएगी। साथियों ये था आधार नंबर अपडेट करने का लाइव डेमो। आपको जानकारी कैसे लगी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि ये सर्विस अभी तक sparsh ने बंद की हुई थी, लेकिन अब इस सर्विस को वापस रिज्यूम कर दिया है। अब आप अपना आधार नंबर अपडेट कर पाएंगे और डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट भी जमा कर पाएंगे। Jai Hind.